कल करे सो आज कर। एक सिपाही बहुत बलवान था, बहुत बहादुर था और बहुत लड़ने वाला था। उसका घोड़ा भी वैसा ही बलवान, बहादुर और लड़ने का हौसला रखने वाला था। एक दिन सिपाही अपने लड़ने घोड़े पर बैठकर किसी पहाड़ी रास्ते से जा रहा था। अचानक घोड़े का पैर पत्थर से टकराया और उसकी नाल निकल गई। नाल निकल जाने से घोड़े को बहुत कष्ट हुआ और वह लड़खड़ा कर चलने लगा। सिपाही ने घोड़े का कष्ट तो समझ ही लिया, परंतु उसकी विशेष चिंता नहीं की। बस वह उसी सोच में डूबा रहा, नाल बंधवा देगा। इस प्रकार आजकल के चक्कर में दिन निकलते गए और घोड़े को कष्ट दूर ना हुआ। अचानक देश पर शत्रुओं ने आक्रमण कर दिया। राजा की ओर से सिपाही को आज्ञा मिली, बस चल फौरन पर। अब सिपाही क्या करता, इतना समय ही कहाँ था कि जो घोड़े के पैर में नाल बंधवा पाता, परंतु लड़ाई पर तो जाना ही था। इसीलिए वह उसी लंगड़ते हुए घोड़े पर बैठा और दूसरे सिपाहियों के साथ चल पड़ा। दुर्भाग्यवश घोड़े के दूसरे पैर से भी नाल निकल गई। पहले वह तीन पैर से कुछ चल भी लेता था, परंतु अब तो पैर क्या करता, किस तरह आगे बढ़ता। देखते देखते शत्रु सामने आ पहुँचे। वे संख्या में इतने अधिक थे कि उनके सामने सिपाही के साथ ठहर भी ना सके। वे फौरन अपने अपने घोड़े दौड़ाकर लड़ाई के मैदान से भाग निकले। परंतु वह सिपाही कैसे भागता, उनका लंगड़ा घोड़ा जहाँ का तहाँ खड़ा रह गया। सिपाही ने दुख से हाथ मलते हुए कहा, यदि मैं आजकल के चक्कर में ना पड़ा रहता और उसी दिन अपने घोड़े के पैरों में नई नाल बंधवा देता तो आज इस विपत्ति में क्यों फंसता।
Thanks for watching my channel. Please like and subscribe to my channel.